Good morning everyone. Mechanical engineering के अंदर सब्जेक्ट मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी में चैप्टर नंबर थ्री जो हमारा है मेटल जॉइनिंग प्रोसेस, उसके अंदर हम लोग डिस्कस कर रहे थे अलग अलग तरीके की जो वेल्डिंग प्रोसेस थी वो, उसमें हमने बहुत अलग अलग तरह की मैक्सिमम जो मेटल जॉइनिंग प्रोसेस थी या फिर जो वेल्डिंग प्रोसेस थी वो हमने डिस्कस कर ली है। आज आगे बढ़ेंगे चैप्टर में। नेक्स्ट टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं electrode, that means electrode for a arc welding. Specially जो इलेक्ट्रिसिटी की वजह से या फिर उसकी मदद से जो arc welding प्रोसेस होता है उसके अंदर जो इलेक्ट्रोड यूज़ होते हैं, ठीक है, तो वो किस तरीके के होते हैं, क्या स्पेशलिटी होती है, एवरीथिंग ए से लेके जेड तक पूरा इंफॉर्मेशन हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। An electrode is a pieces of wire और अ रोड ऑफ मेटल और एलॉय। जो इलेक्ट्रोड होते हैं वो बेसिकली जो हमारा वायर आता है उसका एक टुकड़ा होता है, पीस होता है, या फिर कुछ डायमीटर वाले रोड होते हैं। स्पेशली ये जो वायर और जो रोड होते हैं वो किस में से बनते हैं, तो वो मेटल में से बनेंगे या फिर मेटल और एलॉय में से बनेंगे, ठीक है। कुछ मटेरियल होगा, कुछ प्योर मटेरियल होगा या फिर कुछ मिक्स एलॉयस होंगे। विद और विदाउट कोटिंग, ये इलेक्ट्रोड कोटिंग के साथ भी आते हैं और विदाउट कोटिंग भी आता है। अब पूछोगे सर किस मटेरियल का कोटिंग होता है, तो बेसिकली उसके ऊपर जो कोटिंग होता है वो फ्लक्स मटेरियल का होता है। यानी आप ऐसा बोल सकते हो कि फ्लक्स कोटेड इलेक्ट्रोड है। अभी हम लोग जब वर्कशॉप में arc welding करते हैं वहाँ पे हम लोग जो इलेक्ट्रोड यूज़ करते हैं वेल्डिंग के लिए arc welding प्रोसेस में, तो वो फ्लक्स कोटेड arc welding होता है। ओके, तो वो फ्लक्स कोटेड इलेक्ट्रोड होते हैं, मतलब उसके ऊपर हमने जो फ्लक्स होता है यानी जो प्रोटेक्शन मटेरियल होता है उसको हमने कोटिंग करके रखा है। बिना फ्लक्स कोटिंग किए हुए यानी विदाउट कोटिंग वाले इलेक्ट्रोड भी आते हैं। ओके, अब ये जो इलेक्ट्रोड है उसको हमने क्लासीफाई किया है अलग-अलग तरीके से, ठीक है, according to welding process, according to application, according to construction, हमने इनको क्लासीफाई किया अलग-अलग तरीके से। तो पहला जो इलेक्ट्रोड होगा वो होगा कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड। कंज्यूमेबल का मत-, मतलब क्या होता है कि जब जब वेल्डिंग प्रोसेस होगा तो वो खुद खर्च हो जाएगा, मतलब खुद वो पिघलेगा और जॉइंट अप्लाई करेगा, यानी वेल्डिंग अप्लाई होगा और वो खुद पिघल के वहाँ पे जॉइंट क्रिएट करेगा, मतलब वो खुद खर्च हो रहा है, ठीक है। उसके बाद होगा बेयर इलेक्ट्रोड। बेयर इलेक्ट्रोड का मतलब होता है विदाउट कोटिंग।
आपने सिर्फ मेटल को ही रखा है, मेटल के सरिये को या फिर बार को रखा है, उसके ऊपर कुछ किसी भी चीज़ का प्रोटेक्शन नहीं है या फिर कोटिंग नहीं है, तो उसको बोला जाएगा बेयर इलेक्ट्रोड, या आप बोल सकते हो अनकोटेड इलेक्ट्रोड या फिर विदाउट कोटिंग। क्लियर। उसके बाद होगा कोटेड इलेक्ट्रोड, मतलब फ्लक्स कोटेड इलेक्ट्रोड। तो जो कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड होते हैं जो खुद खर्च हो जाते हैं ड्यूरिंग दी वेल्डिंग प्रोसेस, तो वो दो तरीके के हैं, विदाउट कोटिंग तो बेयर इलेक्ट्रोड, विथ कोटिंग तो इलेक्ट्रोड कोटेड या फिर कोटेड इलेक्ट्रोड बोला जाएगा। ओके, दूसरा देखेंगे तो दूसरा होगा नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड, मतलब ड्यूरिंग दी वेल्डिंग प्रोसेस वो कंज्यूम होंगे नहीं, ना ही वो पिघलेंगे ना ही वो कंज्यूम होंगे। सिर्फ क्या करेंगे, आर्क क्रिएट करेंगे, टेम्परेचर क्रिएट करेंगे और वेल्डिंग प्रोसेस को आगे बढ़ाएंगे, खुद कभी खर्च होंगे नहीं। तो नॉन कंज्यूमेबल ऐसे इलेक्ट्रोड है जिसके अंदर आएगा कार्बन और ग्रेफाइट इलेक्ट्रोड, यानी इलेक्ट्रोड स्पेशली कार्बन में से बना हुआ है, कार्बन मटेरियल का, या फिर जो ग्रेफाइट आता है उसमें से भी इलेक्ट्रोड बनते हैं जो बेसिकली नॉन कंज्यूमेबल होते हैं। टंगस्टन के इलेक्ट्रोड होते हैं, टंगस्टन आप सबको मालूम है, मेटल है, ठीक है। टिग वेल्डिंग प्रोसेस जो था हमारा, tungsten inert gas arc welding, उसमें हमने ये टंगस्टन के इलेक्ट्रोड यूज़ किए थे जो नॉन कंज्यूमेबल थे। ओके, दूसरा आपको यहाँ पे थोड़ा डिस्क्रिप्शन दिया गया है, मैं थोड़ा आपको ओवरव्यू दिखाऊंगा क्योंकि ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं है, आपको सिर्फ एक बेसिक ओवरव्यू होना चाहिए। जो कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड होते हैं वो आप अलग-अलग मेटल में से और अलग-अलग मेटल के एलॉय में से बना सकते हैं एज पर योर रिक्वायरमेंट। जैसे कि हमारा वेल्डिंग का इलेक्ट्रोड होता है वो बेसिकली माइल्ड स्टील का होता है, कास्ट आयरन का होता है, तो उसके ऊपर हमने फ्लक्स का कोटिंग करके रखा है, ठीक है। मेन क्या होना चाहिए तो क्या भाई वर्क पीस पे उसका स्ट्राइक होना चाहिए, और जब भी वो स्ट्राइक हो तो स्पार्क क्रिएट होके वहाँ पे मेल्ट होके जॉइंट क्रिएट करना चाहिए। क्लियर है। कोटेड इलेक्ट्रोड की बात करेंगे तो किस चीज़ का कोटिंग होता है, तो मैंने अभी आपको बता दिया कि फ्लक्स कोटिंग होता है। फ्लक्स कोटिंग से क्या होगा तो कि भाई एक तरीके का एनवेलप क्रिएट होगा जिससे एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन पिघले हुए मेटल के कांटेक्ट में आ नहीं पाएगा, ठीक है। बाहर की जो धूल मिट्टी है वो भी मेल्ट जॉइंट के अंदर क्रिएट आ नहीं पाएगी। एटमॉस्फेरिक जो कंटेमिनेशंस होते हैं वो वेल्डिंग से थोड़े दूर रहेंगे। ओके, तो अच्छी क्वालिटी वाला जॉइंट मिलेगा। और मेन फंक्शन क्या है फ्लक्स कोटेड मटेरियल का, तो वो आर्क को स्टेबलाइज करेगा, यानी कि आर्क की जो स्टेबिलिटी है ठीक है, आर्क को स्टेबलाइज करेगा जिससे ज़्यादा देर तक स्पार्क क्रिएट हो सकेगा, अच्छी क्वालिटी वाला, अच्छी डेंसिटी वाला स्पार्क क्रिएट होगा, जिससे ज़्यादा हीट क्रिएट होगी और फटाफट वेल्डिंग प्रोसेस कंडक्ट होगा। नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड होते हैं, वो बनाए जाते हैं प्योर कार्बन में से, ठीक है, प्योर टंगस्टन में से, या फिर आप कार्बन और टंगस्टन के जो एलोय होते हैं, कार्बन का, आ, कार्बन का एलोय क्या होगा, ग्रेफाइट, और टंगस्टन और टंगस्टन के एलोय भी आप यूज़ करके जो कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड है वो बना सकते हैं। कंज्यूमेबल के नॉन कंज्यूमेबल, नॉन कंज्यूमेबल समझ में आया? वापस बोल रहा हूँ, नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड आप कार्बन, ग्रेफाइट, प्योर टंगस्टन और टंगस्टन के जो एलोय होते हैं उसमें से आप बना सकते हैं। क्लियर? ये जो नॉन कंज्यूमेबल है ड्यूरिंग द वेल्डिंग प्रोसेस वो कंज्यूम होंगे नहीं। हाँ, कुछ सालों तक आप कंटिन्यूस प्रोसेस करोगे, उसको कंटिन्यूसली यूज़ करोगे तो माइनर एम एम में उसकी साइज़ में थोड़ा डिफरेंस आएगा बिकॉज ऑफ द वियर, बाकी ज़्यादा फर्क आपको दिखेगा नहीं। नेक्स्ट हम लोग देखने वाले हैं resistance welding. Resistance welding में क्या होता है, तो जैसे हम लोग जानते हैं कि जब भी इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई होता है, अगर आपने कहीं पे सर्किट के अंदर अगर रेजिस्टेंस बढ़ा दिया है तो उस रेजिस्टेंस वाले पोर्शन में से इलेक्ट्रिसिटी को पास होने में ज़्यादा समय लगता है। वो रेजिस्टेंस जो होता है वो इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो को रिस्ट्रिक्ट करता है और उसकी वजह से हीट एनर्जी क्रिएट होती है। बस वही कंसेप्ट को इन लोगों ने resistance welding प्रोसेस के अंदर यूज़ किया है। आप देख, देख, देख सकते हैं यहाँ पे डिस्प्ले के ऊपर एक सेटअप दिया गया है। क्लियर? क्या होता है resistance welding प्रोसेस में, तो मैं पूरा आपको डिटेल में समझाता हूँ। कंसेप्ट आप समझ गए होंगे कि हमको रेजिस्टेंस को यूज़ करना है, उसकी मदद से हीट क्रिएट करनी है। क्लियर? दूसरा है कि ये जो resistance welding प्रोसेस है उसको प्रेशर वेल्डिंग प्रोसेस भी कहा जाता है, क्योंकि इसके अंदर हम लोग जॉइंट लगाने के लिए प्रेशर यूज़ करेंगे, यानी प्रेशर अप्लाई करेंगे। ओके, इस मशीन में क्या होता है, तो एक फ्रेम होती है, फ्रेम के ऊपर एक मूवेबल आर्म होता है और एक फिक्स आर्म होता है। अब ये जो मूवेबल आर्म है और फिक्स आर्म है उसको हम लोग, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मूवेबल आर्म को हमने यहाँ से कनेक्ट किया है सर्किट के साथ, और जो फिक्स आर्म है उसको भी हमने कनेक्ट किया है यहाँ पे सर्किट के साथ। मतलब जो पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल आते हैं ना, उसको हम लोग क्या करेंगे, तो कि एक टर्मिनल को मूवेबल आर्म के साथ कनेक्ट करेंगे और दूसरे टर्मिनल को फिक्स आर्म के साथ कनेक्ट करेंगे। क्लियर? और बीच में हमने क्या कर दिया है, यहाँ पे रेजिस्टेंस वाला सर्किट क्रिएट किया है। क्लियर? आप लोगों ने पढ़ा होगा ट्रांसफार्मर टाइप अरेंजमेंट। तो ट्रांसफार्मर में बेसिकली क्या होता है, दो कॉइल होती है, एक लेफ्ट साइड कॉइल होती है, एक राइट साइड कॉइल होती है, और बीच में हम लोग क्या कर सकते हैं, कैपेसिटर की प्लेट रख देते हैं। ओके, अब ये प्राइमरी वाइंडिंग हो जाएगा, बीच में प्लेट है, और ये सेकेंडरी वाइंडिंग हो जाएगा। अब ये जो सेकेंडरी वाइंडिंग है इसको ये लोग कहते हैं रेगुलेटर। उसके अंदर से हम लोग क्या करेंगे, हाई करंट वाला यानी हाई वोल्टेज वाला अल्टरनेटिव करंट सप्लाई करेंगे। क्लियर? तो आप देख सकते हैं यहाँ से हाई वोल्टेज वाला एसी करंट सप्लाई होगा। जैसे ही सर्किट के अंदर एसी करंट सप्लाई होगा रेगुलेटर की मदद से, ट्रांसफार्मर क्या करेगा, उसको उसकी जो वैल्यू है उसको बढ़ाएगा एज पर दी रिक्वायरमेंट, और बढ़े हुए वैल्यू के साथ एसी करंट फाइनली जो मूवेबल आर्म है और जो फिक्स आर्म है वहाँ पे आएगा। क्लियर? अभी आप देखिए कि भाई ये जो सर्किट है वो इस तरीके से कंप्लीट होना चाहिए, लेकिन क्या हो रहा है तो क्या यहाँ पे तो हमने बीच में सर्किट को ब्रेक कर दिया है, और सर्किट को ब्रेक करके हमने क्या लगा दिया है, तो यहाँ पे मैंने जो मूवेबल आर्म था मेरा, ऊपर का जो मूवेबल आर्म था वहाँ पे मैंने एक इलेक्ट्रोड कनेक्ट कर दिया है और फिक्स आर्म के साथ एक इलेक्ट्रोड कनेक्ट कर दिया है। आप देख सकते हैं ये है इलेक्ट्रोड। ठीक है, अब ये इलेक्ट्रोड क्या करेंगे, तो जब जब ये इलेक्ट्रोड आपस में कांटेक्ट में आएंगे तभी ये पूरा सर्किट कंप्लीट होगा और करंट फ्लो होगा। जैसे ही सर्किट ब्रेक हो जाएगा करंट फ्लो होना बंद हो जाएगा। अब हम लोग क्या करेंगे, तो उस टाइम पे हम लोग हमको जिस मेटल का जॉइनिंग करना है उस मेटल को हम लोग ऐसे ओवरलैप में रखेंगे, एक के ऊपर एक। ठीक है, जिस पॉइंट पे हमको जॉइंट लगाना है वहाँ पे जो फिक्स आर्म है उसका जो इलेक्ट्रोड है उसके ऊपर परफेक्टली प्लेट को सेट करेंगे। यहाँ पे नीचे एक लीवर होगा, उसको पैर से अप्लाई करेंगे, दबाएंगे। जैसे आप लीवर को दबाओगे ये जो मूवेबल मूवेबल आर्म है वो प्रेशर के साथ नीचे की ओर आएगा और दोनों इलेक्ट्रोड के बीच में हमारा जो भी वेल्डिंग करने वाला प्लेट है वो आ जाएगा। आपको थोड़ी देर तक लीवर को दबा के प्रेशर अप्लाई किए रखना है। क्लियर? अब देखिए सर्किट कंप्लीट होने ही वाला था, यहाँ पे सर्किट कंप्लीट होने ही वाला था कि बीच में क्या आ गया, प्लेट आ गया। मतलब अब करंट को जंप करके जाना पड़ेगा। करंट क्या करेगा, इस इलेक्ट्रोड से जंप करेगा, प्लेट में आएगा और प्लेट से फिर क्या करेगा, नीचे आएगा। तो आप बोलोगे सर ये तो हम प्लेट हाथ से पकड़ के रखेंगे तो हमको करंट लगेगा। नहीं, करंट कब लगेगा, जब पूरा सर्किट कंप्लीट होगा। यहाँ तो सर्किट कंप्लीट हुआ ही नहीं, दोनों इलेक्ट्रोड पास पास आ गए, दोनों इलेक्ट्रोड एकदम पास आ गए, लेकिन आपस में कांटेक्ट नहीं कर रहे। बीच में कौन आ गया, हमारा वेल्डिंग प्लेट। तो इनडायरेक्टली कांटेक्ट हो रहा है, दोनों इलेक्ट्रोड के बीच में स्मॉल गैप क्रिएट हो रहा है, जिसकी वजह से इनकम्प्लीट सर्किट होने की वजह से रेजिस्टेंस क्रिएट होगा। ठीक है, अवरोध। अब इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो होने में रेजिस्टेंस वो लग रहा है, मतलब अवरोध लग रहा है, तो उसकी वजह से उसका लॉस होगा। ये जो लॉस है वो हमारा कन्वर्ट हो जाएगा हीट एनर्जी में। उसी समय पे आपने प्रेशर अप्लाई करके रखा है, तो जैसे ही छोटा सा स्पार्क क्रिएट होगा रेजिस्टेंस की वजह से, कि तुरंत ही पर्टिकुलर उस पोर्शन में जहाँ पे दोनों इलेक्ट्रोड ने प्लेट को दबा के रखा है, सिर्फ उसी पॉइंट पे छोटा सा स्पार्क होगा, हल्का सा आपको दिखेगा ना ही दिखेगा, और उसी पॉइंट पे मेटल पिघलेगा और मेल्ट होके आपस में जॉइंट लगा देगा। क्लियर? आधा मिनट एक मिनट लगता है, मुश्किल से आधे से एक मिनट लगेगा। अब आपको क्या करना है, लीवर को रिलीव कर देना है, मतलब दोनों इलेक्ट्रोड वापस डिसएंगेज हो जाएँगे। नीचे वाला तो फिक्स है तो वही रहेगा, ऊपर वाला मूवेबल है वो वापस अपनी इनिशियल पोजीशन में चला जाएगा। अब आप क्या कीजिए, प्लेट को थोड़ा आगे बढ़ाइए, दूसरा आपको जो जॉइंट लगाना है वहाँ पे ले जाइए, वापस लीवर को दबाइए। जैसे आप लीवर को दबाओगे, ट्रक एकदम आधे सेकंड में एक छोटा सा स्पार्क होगा, जॉइंट लग जाएगा। वापस आप लीवर को डिसएंगेज कर दीजिए, वापस प्रोसेस रिपीट कीजिए। तो ये जो मैं बोल रहा हूँ ना वो बहुत ही फटाफट होता है। ये तो प्रोसेस था इसलिए पूरा थो-, थोड़ा मैंने आपको टाइम दे के समझाया। बाकी जब एक्चुअल वेल्डिंग होता है, resistance welding, तो बहुत ही फटाफट होता है। जैसे आपने प्लेट रखा, लीवर दबाया, तुरंत जॉइंट लग गया, वापस लीवर को रिलीव किया, प्लेट को आगे बढ़ाया, वापस प्रेशर अप्लाई किया, तुरंत जॉइंट लग गया। तो ये बहुत ही फटाफट होता है, प्रोसेस थोड़ी फास्ट है, तो इसको बोला जाता है resistance welding. क्लियर? अब आप लोग किस किस चीज़ का जो वेल्डिंग है वो इस प्रोसेस से कर सकते हैं। तो जो हमारा सीट मेटल आता है, मतलब ऐसी प्लेट जो सीट मेटल कैटेगरी में आती है, जिसकी थिकनेस कम होगी, ऐसे मटेरियल को, ऐसे मटेरियल को प्लेट को, ऐसे मटेरियल की प्लेट को आप लोग resistance welding से जॉइंट लगा सकते हैं। क्लियर है? तो यह है हमारा कंसेप्ट resistance welding का।
अगर आप लोग फ्री हो, थोड़ा समय मिले तो सिंपल लिखिए, लिखिएगा यूट्यूब पे resistance welding, पूरा एनिमेशन प्रोसेस आपको देखने को मिल जाएगा। क्लियर? तो ये मैंने आपको समझा दिया। देखिए इंपॉर्टेंट प्रोसेस है resistance welding. ओके, तो खास याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट तो है लेकिन साथ में एकदम सिंपल भी है। मैंने आपको समझा दिया है, आप डिस्क्रिप्शन पढ़ोगे, फिगर ड्रॉ करोगे तो इजीली आप समझ जाओगे कि भाई कैसे इसका वर्किंग होता है। और फिर भी ना समझ में आए तो छोटा सा वीडियो होगा एनिमेशन का यूट्यूब पे, देख लीजिए और आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। ओके, तो यहाँ तक रखते हैं आज के लेक्चर में। नेक्स्ट लेक्चर में जब मिलेंगे तब इसी चैप्टर के टॉपिक को हम लोग कंटिन्यूस करेंगे। Okay, thank you.